हे फ्रेंड्स, आज डिनर में हमारे बच्चों को ना कुछ मीठा खाने का मन कर रहा था, तो मैंने सोचा कि ऐसा क्या बनाया जाए जो झटपट और जल्दी बन जाए। तो चलिए आज इस नई रेसिपी को शुरू करते हैं और इसे देख लेते हैं कैसे बनाना है। तो सबसे पहले मैंने एक चम्मच घी में ये रोस्टेड वाली जो सेवइयाँ आती हैं ना उसे लिया है। आप चाहें तो नॉर्मल वाली भी ले सकते हैं, पर मैं आपको हमेशा रिकमेंड करूँगी कि आप रोस्टेड सेवइयाँ ही लीजिए, बहुत अच्छी फ्लेवर में लगती हैं और ये बहुत जल्दी और झटपट बन भी जाती हैं। तो इसे हमें ज़्यादा नहीं रोस्ट करना है क्योंकि ये पहले से रोस्ट है। तो इसे दो से तीन मिनट ही सिर्फ लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें थोड़ा सा भून लेना है। और इसमें मैं एक लीटर पूरा फुल फैट क्रीम वाला दूध डालूंगी और इस दूध में हमें इसे तब तक पकाना है जब तक जो दूध हमारा है पूरा गाढ़ा और क्रीमी ना हो जाए और आधा ना हो जाए। तो इसे धीरे-धीरे चलाना है और 10 से 15 मिनट बाद आप देखेंगे कि दूध हमारा बिल्कुल आधा हो जाएगा और जो फ्लेम है वो हाई आप कर सकते हैं और बीच-बीच में आप चलाते रहें। तो इधर फ्रेंड्स मैंने सेवइयों को कलर देने के लिए थोड़ा सा येलो फूड कलर डाला है, इससे बहुत अच्छा रबड़ी जैसा टेक्सचर लगता है खाने में और देखने में भी। तो इधर देखिए फ्रेंड्स, फूड कलर डालने के बाद अच्छे से मैं मिला दूंगी और अब बारी आती है अपनी चीनी डालने की। दूध करीबन आधा हो चुका है, तो इसमें मैंने करीब 50 ग्राम के में चीनी डाली है और चीनी डालने के बाद इसे हमें अच्छी तरीके से पकाना है। बीच में तले में कढ़ाई में लगे ना, इस बात का आप पूरा ध्यान दें और धीरे-धीरे हाथों से चलाते रहें। अब अपने मनपसंद आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, काजू, बादाम, नारियल, जो आपको अच्छा लगता है वो डालिए। मैंने इसमें किशमिश और थोड़ा सा बादाम डाला है, जो इससे बहुत अच्छा टेक्सचर लगेगा खाने में और ये बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो आप ठंडियों में फ्रेंड्स बादाम का ज़रूर से इस्तेमाल करें। थोड़ा सा फ्लेवर बढ़ाने के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ दो इलायची को मैं हल्का सा छील के इसमें डाल दूँगी, जो देखने में और खाने में बहुत अच्छा लगता है और इसकी सुगंध जो है पूरी हमारी सेवइयों में फैल जाएगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, चलाते चलाते हमारी सेवई बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है और दूध भी आधा हो गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना creamy swei बनके बिल्कुल रेडी है। तो देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, बच्चों के एकदम मनपसंद मलाईदार रबड़ीदार सेवई बनके तैयार है। और डिनर में साथ ही साथ मैंने आलू और मटर की भुजिया भी बनाई है और सिंपल रोटी बनाई है। तो फ्रेंड्स, जब भी आपका कुछ झटपट और जल्दी खाने का मन करे तो इस रबड़ीदार सेवई को आप ज़रूर बनाइए, आपको और आपकी फैमिली को बहुत अच्छी लगेगी। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और फॉलो भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें।